नमस्कार, आवाज इंडिया के लाइव सेशन तीखे सवाल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। एक बार फिर हम आपके बीच में, मैं आपके साथ तापस विश्वास और आज स्टूडियो में मेरे खास मेहमान भाजपा के युवा नेता vikassharma जी, व्यापार मंडल के आप अध्यक्ष भी हैं, देवभूमि व्यापार मंडल के अध्यक्ष हैं। चुनावी समर है, चुनाव का त्यौहार है पूरी तरीके से, चाहे भाजपा हो चाहे कांग्रेस हो, सभी राजनीतिक पार्टी जमीन पर धरातल पर उतरी है। भाजपा किन रणनीतियों के साथ मैदान में है?
धन्यवाद तापस भाई, मैं आवाज़ टीवी का आभार व्यक्त करता हूँ कि आज मुझे यहाँ पर आपने बुलाया और मेरी शुभकामना है आवाज़ चैनल के लिए, इनकी पूरी टीम के लिए। तापस जी देखिए, भारतीय जनता पार्टी ने नारा दिया है युवा सरकार साठ के पार। माननीय मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी जी के नेतृत्व में जब से माननीय पुष्कर सिंह धामी जी ने अपना कार्य संभाला है और इन छः महीने के अंदर लगभग 500 से अधिक कार्यों की घोषणा ही नहीं, उनके ऊपर कार्य शुरू कर दिए। लगभग 500 से अधिक कार्य पुष्कर सिंह धामी जी के नेतृत्व में शुरू हुए। अभी हमने युवाओं की बात करें तो बेरोजगार नौजवानों के लिए पचास हज़ार रुपये एक नैनो योजना के नाम से हमने लोन देने का काम किया, जिसमें तराई क्षेत्र में साढ़े बारह हज़ार की छूट है और पर्वतीय क्षेत्र में साढ़े सत्रह हज़ार की छूट है और ऊपर के जो पर्वतीय एरिए हैं बॉर्डर के, उनमें साढ़े उन्नीस हज़ार की हमने छूट दी, ताकि हमारा नौजवान, हमारा बेरोजगार युवा बहनें वो अपना काम कर सकें, ना कि उनको हमने फ्री की आदत डाली, उनको स्व स्व स्वाभिमानी बनाने के लिए हमने अपना काम शुरू करने के लिए इस प्रकार की सुविधाएँ दी हैं। हमने स्टे होम की योजना शुरू की है कि पहाड़ पे जो हमारे घर हैं, आप उसी के अंदर सरकार के माध्यम से छूट लेके स्टे होम के नाम से आप उसको पर्यटन स्थल के रूप में डेवलप कर सकते हैं। बाहर से लोग आते हैं तो एक नेचुरल घर में उनको रुकने का मौका मिलेगा। इसके साथ ही जो हमारी बहनें हैं उनके लिए हम लोगों ने समूह के नाम पे पाँच पाँच लाख रुपए के लोन हमने देने का काम किया है, जिसमें बिना ब्याज के हम लोग दे रहे हैं उनको, और वो बहनें अपने प्रोडक्ट को बना के बेच रही हैं ताकि उनकी अर्निंग बढ़ रही है। अभी हम लोगों ने घसियारी योजना के माध्यम से भी पहाड़ की जो हमारी माताएँ हैं, बहनें हैं, उनके लिए हम लोगों ने बनाई है, जिससे उनको लाभ मिल सके। और हमारे बच्चों के लिए भी हमने हाई स्कूल और इंटर के जो बच्चे अभी पढ़ रहे हैं उनको फ्री में लैपटॉप देने का, टैबलेट देने का भी हमारी सरकार ने काम किया है। और अभी आप देखेंगे तो स्वास्थ्य क्षेत्र में भी हमने सारी जो भी आवास, मतलब जो स्वास्थ्य के लिए बीमा योजना है वो तो पाँच लाख की हमने दे ही रखी है पूरे प्रांत में। इसके साथ ही साथ सरकारी अस्पतालों में जितनी भी जांचें हैं वो सारी की सारी लगभग दो सौ प्रकार की जांचें हैं, वो सारी की सारी फ्री कर दी हैं कि कोई भी व्यक्ति जाए अपनी जांच कराए तो वो भी फ्री है। तो लगभग माननीय मुख्यमंत्री जी हर क्षेत्र में काम कर रहे हैं। तो मुझे लगता है कि युवाओं के दम पर इन सारे विकास की सोच को लेके हम लोग पुनः सरकार में आएँगे।
काफ़ी सारी मैं आपने नीतियाँ गिनाई हैं और काफ़ी बताया कि इस तरीके से भाजपा काम कर रही है। एक अगर प्रमुख मुद्दा, क्योंकि हालाँकि विषय टॉपिक आपसे थोड़ा सा बाहर चला जाएगा, लेकिन जिस तरीके से आपने योजनाएँ गिनाई हैं और लाभ देने की बात कही है, एक बहुत बड़ा मुद्दा, क्योंकि 21 साल का युवा उत्तराखंड हो गया, युवा नेतृत्व की क्षमता आप रखते हैं, कहीं ना कहीं पलायन को रोकने में आज चाहे वो धामी सरकार कह लीजिए या इससे पहले और भी मुख्यमंत्रियों की सरकार थी, कहीं ना कहीं पलायन को रोकने में आप लोग नाकाम साबित हुए हैं, उस पर क्या रणनीति रहेगी?
देखिए तापस जी, मैं बताना चाहता हूँ कि जब से कोरोना काल आया तो इससे पहले हमारे मुख्यमंत्री माननीय त्रिवेंद्र सिंह रावत जी थे, तो उस समय उन्होंने मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना के नाम से एक योजना शुरू की थी और वो योजना अभी भी चल रही है। और उस योजना के माध्यम से हमने अपने उन युवाओं को लोन देने का काम किया कि जो हमारे बाहर चले गए थे और बाहर से वापस आए उत्तराखंड में कोरोना के दौरान, ताकि वो फिर से बाहर ना जाएँ और अपना व्यापार कर सकें। और उसमें हमारे मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत जी हर हफ्ते मॉनिटरिंग करते थे और अधिक से अधिक लोगों को हमने मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना के माध्यम से हमने लोन देने का काम किया ताकि वो अपने घरों में रुकें। हमने जो होम स्टे की योजना शुरू की, इसी को ध्यान में रखें कि हमने अभी जो नैनो योजना माननीय मुख्यमंत्री जी ने शुरू की है, पचास हज़ार का लोन फड़ वाले को, ठेली वाले को, छोटे दुकानदार को देने का काम जो किया, ये भी इसीलिए सोच के किया कि ताकि जो उत्तराखंड का बेरोजगार नौजवान है, क्योंकि हम लोग दूसरी पार्टियों की तरह फ्री की घोषणा नहीं करते कि उत्तराखंड के नौजवानों को हम फ्री में ये देंगे, क्योंकि हम उत्तराखंड के नौजवानों की जो जवानी है वो ख़राब नहीं करना चाहते। हम चाहते हैं कि सब रोजगार के माध्यम से वो स्वयं भी रोजगार करें, क्योंकि सबको नौकरी देना संभव नहीं है। और वो जब अपना रोजगार करेंगे तो दो चार लोगों को वो और रोजगार देंगे, ऐसा हमारा प्रयास है। और इसके अलावा सिडकुल के अंदर भी जो आज उत्तराखंड के नौजवानों को सत्तर परसेंट रोजगार मिल रहा है, जब कांग्रेस की सरकार थी, माननीय मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी जी ने ही सिडकुल कूच किया था सत्रह फरवरी 2006 को, और तत्कालीन मुख्यमंत्री नारायण तिवारी जी से मांग की थी कि उत्तराखंड के नौजवानों को रोजगार मिलना चाहिए। फिर बाद में हमारी सरकार बनी, माननीय खंडूरी जी ने उसको जियो को लागू किया और आज आप देख रहे हैं उत्तराखंड के नौजवानों को सिडकुल के अंदर बहुत अधिक मात्रा में रोजगार मिला है और सबको पीएफ मिल रहा है, ईएसआई मिल रहा है और सारी सुविधाएँ मिल रही हैं। ईएसआई हॉस्पिटल भी बन के यहाँ तैयार हो चुका है। तो हमारा आगे भी प्रयास रहेगा कि जो हमारे नौजवान है, हरिद्वार सिडकुल है, अपना सितारगंज है, काशीपुर है और अभी रुद्रपुर में है, तो सब जगह हमारा और प्रयास रहेगा इसमें कि सत्तर परसेंट का जो हमारा उत्तराखंड के नौजवान के लिए विजन था माननीय पुष्कर सिंह धामी जी का, वो हम और इसको आगे कैसे ले जा पाएंगे, ये भी हम प्रयास करेंगे। महिलाओं के लिए भी हम लोगों ने जो समूह वाली योजना में लोन दे रहे हैं, तो कहीं ना कहीं हमारा प्रयास है कि उत्तराखंड का नौजवान, उत्तराखंड की जो जवानी है वो उत्तराखंड के ही काम आए। और चौबीस हजार लगभग सरकारी नियुक्तियां भी माननीय पुष्कर सिंह धामी जी ने निकाली हैं, उसमें भी ये भी प्रक्रिया चल रही है, लोग अपने आवेदन कर रहे हैं, भर रहे हैं।
और भी जितने विभाग हैं, जहाँ भी पोस्टें खाली हैं, हमारी सरकार ने आदेश कर दिया है कि आप अपनी यहाँ की डिटेल निकाल के हमें दें। और मुझे लगता है कि युवाओं की लड़ाई लड़ने वाले इस उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी जी एक एक युवा की पीड़ा को समझते हैं। निश्चित तौर पे हम लोग उत्तराखंड से अब पलायन नहीं होने देंगे।
पुष्कर सिंह धामी जी की लगातार आप बात कर रहे हैं, उनकी जननीति आप लगातार गिना रहे हैं, लगातार दो सवालों में आपने पुष्कर सिंह धामी को ऊपर ही रखा है। पुष्कर सिंह धामी मुख्यमंत्री के तौर पर और इससे पहले जो दो मुख्यमंत्री थे, एक कम समय मिला पुष्कर सिंह धामी को, लेकिन जो इससे पहले दो मुख्यमंत्री आप सभी जानते हैं कि नाराज़ थे, इससे पहले जो त्रिवेंद्र सिंह रावत मुख्यमंत्री थे उनसे नाराज़ थे। कितना बड़ा नुकसान होगा, क्योंकि तीन तीन मुख्यमंत्री आपने बदल दिए, धामी जी को कम समय मिला विकास करने का, कितना बड़ा नुकसान हो सकता है, कितना बड़ा फायदा हो सकता है?
देखिए तापस जी, जहाँ तक मैं मानता हूँ कि भारतीय जनता पार्टी एक लोकतांत्रिक पार्टी है। यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी हमेशा अपने अनुसार परिवर्तन करती रहती है। हमारे यहाँ ये नहीं है कि कांग्रेस पार्टी की तरह कि एक ही परिवार का राष्ट्रीय अध्यक्ष बनेगा। हमारे यहाँ किसान का बेटा राष्ट्रीय अध्यक्ष बनता है, एक सेना सैनिक का पुत्र एक आज मुख्यमंत्री बना है। तो हमारे यहाँ पार्टी अपने हिसाब से देखती रहती है और चीज़ों के परिवर्तन करती रहती है। जहाँ तक माननीय त्रिवेंद्र सिंह रावत जी की बात करते हैं तो मैं ये जानता हूँ कि साढ़े चार साल माननीय त्रिवेंद्र सिंह रावत जी लगभग चार साल उत्तराखंड के मुख्यमंत्री रहे, लेकिन इस बीच में मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि हमारी सरकार ने जीरो टॉलरेंस की सरकार दी। कहीं हमने शराब माफियों को हावी नहीं होने दिया, हमने कहीं खनन माफियाओं को हावी होने नहीं दिया, हमने कहीं भू माफियाओं को हावी नहीं होने दिया। हमारी सरकार नीट एंड क्लीन चली और हमारी त्रिवेंद्र सिंह सरकार जी ने जो कोरोना काल के अंदर भी बहुत अच्छा काम किया, उसके बाद तीरथ सिंह रावत जी बने। आज आप देखिए जो हमारे जिला अस्पताल के अंदर इतनी सुविधाएँ जो पहले कोरोना लहर में शायद नहीं दे पाए थे, लेकिन अगली बार हमने आज यहाँ पर चाहे ऑक्सीजन बेड हो, चाहे हमारे ऑक्सीजन प्लांट हो, चाहे हमारे यहाँ पर सारी सुविधाएँ हमने वेंटिलेटर बेड हो, बाईपैप हो, हमने सारी सुविधाएँ देने का काम किया। तो दोनों मुख्यमंत्रियों ने मैं कहूँगा बहुत अच्छा काम किया। थोड़ा सा माननीय मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी जी के आने से मैं ये कहूँगा कि एक होता है परिवार में एक जब युवा आगे आता है काम करने तो तापस जी जब आप युवा पत्रकार हैं, आपका काम करने का एक स्टाइल अलग होगा और कहीं ना कहीं उससे चैनल को एक अलग लाभ मिलेगा। तो वही युवा मुख्यमंत्री के आने से कहीं ना कहीं, क्योंकि माननीय पुष्कर सिंह धामी जी युवाओं की पहली पसंद है और दो बार उत्तराखंड में युवा मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष रहे हैं, मेरा भी सौभाग्य रहा उनके साथ काम करने का, तो एक बहुत फ्रेंडली उनका नेचर है, तो आराम से लोग जुड़ते हैं। तो कहीं ना कहीं युवाओं को उनके आने के बाद एक जोश सा आया कि अब हम मुख्यमंत्री हैं, मैं भी मुख्यमंत्री, तो कहीं ना कहीं उसका भी फर्क हमें उसका बेनिफिट मिलेगा। और हमारे तीनों मुख्यमंत्रियों ने मैं कहूँगा पार्टी के हित में ही काम किया होगा, लेकिन इन तीनों मुख्यमंत्री के कार्यकाल के दौरान जिस प्रकार कांग्रेस की सरकार थी, सत्तर से अधिक घोटाले हुए थे, हमारे किसी मंत्री पर भ्रष्टाचार का आरोप नहीं है, ये मैं ठोक के कह सकता हूँ।
भ्रष्टाचार की आपने बात की, हाँ, कहीं ना कहीं जिस तरीके से रुद्रपुर में पिछले दिनों एक गोकांड हुआ, कानून व्यवस्था कानून व्यवस्था इन पाँच सालों में बड़ी कमज़ोर रही है। अपराध का जो रेशियो है वो उत्तराखंड में बढ़ा है। अपराध को रोकने में कहीं ना कहीं सरकार ने और सरकार के नीचे पुलिस महकमे ने हम ढिलाई बरती है। आज यूपी में आप यूपी की बात कर लें, योगी जी की सरकार है, अपराध ना के बराबर है, गुंडे वहाँ डरते हैं। लेकिन रुद्रपुर की या उत्तराखंड की बात करें तो लगातार यहाँ अपराध का रेशियो बढ़ा है। उस पर कब उत्तरा भाजपा सरकार काम करेगी?
देखिए तापस जी, मैं कहना चाहूँगा कि जब से भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी है, यहाँ पर किसी भी प्रकार से अपराधियों को हमने संरक्षण नहीं दिया है। कोई भी बड़ी आपराधिक घटना उत्तराखंड के अंदर नहीं हुई जिसकी वजह से हमें, हमारे प्रशासन को या हमारी सरकार को अपना सिर झुकाना पड़े, क्योंकि प्रशासन ने बहुत मुस्तैदी से काम किया है। आज कोई भी अपराधी उत्तराखंड के अंदर शरण नहीं ले पा रहा है। पहले लोग यूपी में अपराध करते थे, उत्तराखंड में आके शरण ले लेते, लेकिन जब से भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी है, कोई भी आपराधिक घटना यहाँ पे नहीं हुई है, कोई बड़ा षड्यंत्र यहाँ पे नहीं हुआ है, किसी भी प्रकार के हमने माफिया को यहाँ हावी नहीं होने दिया है, क्योंकि हमने जीरो टॉलरेंस की सरकार चलाई है। कहीं भी मुझे नहीं लगता कि हमारा प्रशासन फेल है, हमारा शासन प्रशासन दोनों आपके सामने और इन्हीं के दम पे हम लोग पुनः सरकार बनाने जा रहे हैं।
बात करें रुद्रपुर से विधानसभा सीट में दावेदार हैं आप और कई और दावेदार हैं, क्या लगता है?
देखिए, मैं भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता हूँ और मैं माननीय पुष्कर सिंह धामी जी के साथ युवा मोर्चा से काम करता आया हूँ। माननीय भगत सिंह कोश्यारी जी के साथ एक लंबे समय से मैंने काम किया है और लोकतांत्रिक तरीका है, पार्टी में सभी पार्टियों में अधिकार है टिकट मांगने का, तो मैंने भी लोकतांत्रिक तरीके से अपनी टिकट मांगी है। मैं 2012 में भी विधानसभा का दावेदार था और उसके बाद लगातार निगम में भी दो बार रनर रहा, लेकिन आरक्षण होने की वजह से मैं लड़ नहीं पाया। तो मैंने अपना आवेदन भारतीय जनता पार्टी में रखा है और मुझे पूर्ण आशा और विश्वास है कि मेरी जो मेहनत है, जो मेरी लगन है इस भारतीय जनता पार्टी के लिए, पार्टी मुझे अवश्य मौका देगी और उसके समीकरण कि मुझे मौका मिलेगा और मैं रुद्रपुर की जनता की सेवा करूँगा।
लिस्ट आ चुकी है, पहली लिस्ट भाजपा की आ चुकी है, आप दावेदार हैं रुद्रपुर विधानसभा सीट से। क्यों लगता है कि विधायक राजकुमार ठुकराल जो मौजूदा विधायक हैं, दस साल उन्होंने इस क्षेत्र क्षेत्र के लिए काम किया, कहाँ वो कहाँ वो कमी रह गई, कहाँ क्यों इत, वो लगातार कहते हैं कि मैं सबसे ज़्यादा वो मतों से जीता हूँ, सबसे ज़्यादा प्यार मुझे मिलता है, हिंदुत्व का नारा हमेशा देते हैं, लेकिन आज ऐसी क्या वजह रही कि उनके टिकट में संचय पैदा हो गया?
देखिए, कुछ नहीं है, जो भी है भारतीय जनता पार्टी है। अगर कमल का फूल तापस जी आपके हाथ में होगा तो शायद आप भी एक बड़े नेता बन जाएँगे। तो ये भारतीय जनता पार्टी है और एक लोकतांत्रिक पार्टी है।
यहाँ पर जब पार्टी निर्णय लेती है, आपने देखा पीछे केंद्र में बहुत सारे मंत्रियों को पार्टी ने बदल दिया कि उनसे काम नहीं लिया, उन्होंने दूसरे लोगों को लाया कि इनसे भी काम लेते हैं, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ताओं को मौका देती है। मैंने कहा ना, परिवारवादी पार्टी नहीं है और किसी के लिए कुछ फिक्स नहीं है। अगर आप काम करते हैं, अच्छा भी काम करते हैं लोग, फिर भी दूसरों को मौका दे दिया जाता है। पार्टी समय समय पर नए नए कार्यकर्ताओं पे एक्सपीरियंस करती रहती है और मुझे लगता है कि पार्टी को भी कहीं लग रहा होगा जिस प्रकार से युवा मुख्यमंत्री उत्तराखंड में आए हैं तो अधिक से अधिक युवाओं को लाया जाए ताकि और अच्छा काम होगा, क्योंकि राजकुमार ठुकराल जी की अपनी अच्छी सोच है काम करने की, लेकिन मेरी अपनी अलग सोच होगी काम करने की। तो कहीं ना कहीं हम लोग युवाओं को लेके, महिलाओं को लेके, हमारे सीनियर सिटीजन को लेके, यहाँ के व्यापारियों को लेके, किसानों को लेके, मेरे भी कुछ उम्मीदें हैं, मेरे सपने हैं, जिनको मुझे मौका मिला तो मैं अवश्य कुछ करूँगा।
ठुकराल जी की बात की जाए, दस सालों का कार्यकाल उनका रहा, लेकिन ऐसा कोई बड़ा काम जो नज़र नहीं आता। दस सालों के आप कहते हैं टंचिंग ग्राउंड जो कूड़े की इतनी बड़ी समस्या है उसको नहीं निपटा पाए। आप मेडिकल कॉलेज में धन नहीं ले पाए, दूसरे पड़ोसी विधायक यहाँ पर आके धन लेके आते हैं। कई और मुद्दे थे यहाँ पर, कई और अस्पतालों में काम होने थे। आज स्वास्थ्य सेवाएं लाचार है। कहीं ना कहीं ये सारी कमियां रही हैं जिसके लिए आप जैसे युवाओं को आगे आना पड़ा और टिकट की मांग कर रहे हो। अभी तक रुद्रपुर सीट पे टिकट की क्लियरिटी नहीं हुई है कि किस कौन लड़ेगा। क्या लगता है अगर ठुकराल जी नहीं आते हैं तो फिर उसके बाद कौन चेहरा बन सकता है?
देखिए, मैं तो आपके सामने बैठा हूँ और मैं तो कहूँगा मेरे से अच्छा चेहरा कौन सा मिलेगा भारतीय जनता पार्टी के अंदर, तो मुझे पूर्ण उम्मीद है और विश्वास है कि भारतीय जनता पार्टी मुझे मौका देगी।
अगर vikassharma जी चुनाव में उतरते हैं और रुद्रपुर विधानसभा से प्रत्याशी होते हैं, ऐसे वो पांच मुद्दे, जो पांच बड़े मुद्दे जो vikassharma जी क्षेत्र की जनता के लिए, क्षेत्र के लिए करना चाहते हैं।
तापस जी, मेरी सबसे बड़ी योजना तो इस शहर के लिए है कि यहाँ पर हम लोगों ने प्रयास भी मेरा जारी है, मुझे टिकट नहीं भी मिलेगा तब भी मैं ये काम करूँगा। मैं आज आपके आवाज़ चैनल पे कह रहा हूँ जनता, और मैं एक तो अपनी जनता के लिए 24 घंटे अवेलेबल हूँ, चौबीस इंटू सेवन जैसे आपका चैनल है तो मैं भी 24 घंटे सातों दिन अवेलेबल हूँ। दूसरा, हमारी प्रमुख जो सपना है शहर के अंदर सीवर लाइन, मैंने माननीय मुख्यमंत्री जी से मांग रखा है और उस सीवर लाइन के माध्यम से शहर के अंदर जो ये बाढ़ की समस्या, पानी की समस्या, नाले की समस्या, इसको हम समाप्त करना चाहते हैं। दूसरी बड़ी समस्या पार्किंग की है, तो पार्किंग के लिए हमने आवेदन किया है माननीय मुख्यमंत्री जी के यहाँ कि जो 24 एकड़, साढ़े चौबीस एकड़ ज़मीन सिंचाई विभाग की रखी हुई है, वो ज़मीन हम अपना नगर निगम को दिलवाना चाहते हैं और नगर निगम उसमें एक पार्किंग बनाएगा जिसमें नीचे अंडरग्राउंड पार्किंग रहेगी और उसके ऊपर मल्टी स्टोरी मार्केटिंग बनेगी। तो ये दो चीज़ें हमारी जो है, जो शहर का ट्रैफिक ख़त्म करेंगी, शहर की पानी को बाहर निकालेंगी। तीसरी मेरी इच्छा है कि हम शहर के अंदर हमारे बस्तियों के बच्चे जो हैं, गरीब बच्चे, आजकल ऑनलाइन पढ़ाई शुरू हो गई है, और सरकार ने अभी टैबलेट के लिए भी हाई स्कूल और इंटर के बच्चों को पैसा दिया है। तो कहीं ना कहीं जो मेरे रमपुरा के बच्चे हैं, मेरे भदईपुरा के बच्चे हैं, मेरे खड़े के बच्चे हैं, मेरे संजय नगर के बच्चे हैं, मेरे इंदिरा कॉलोनी, बंगाली कॉलोनी के बच्चे हैं, रविंद्र नगर के बच्चे हैं, मुखर्जी नगर के बच्चे हैं, टाइट कैंप के हैं, तो कहीं ना कहीं बहुत छोटे परिवारों से आते हैं, लेकिन वो फिर भी अपने बच्चों को पढ़ा रहे हैं। लेकिन आज कोरोना की वजह से सारे स्कूल ऑनलाइन पढ़ाई करा रहे हैं, तो उनको समस्या रहती है इंटरनेट की। हर महीने पाँच सौ रुपये का रिचार्ज कराना बड़ा मुश्किल काम होगा। तो मेरी प्राथमिकता इसमें रहेगी कि मैं सबसे पहले यहाँ शहर को वाईफाई जोन बनाऊंगा, ताकि हमारे हर मोहल्ले में वाईफाई जोन लगे हों और हम पहले गरीब बस्तियों को वाईफाई जोन से जोड़ेंगे और उसके बाद हम नगर को भी जोड़ेंगे, क्योंकि नगर में लोग सक्षम हैं, लेकिन पहले बस्तियों से इसकी शुरुआत करूंगा। इसके अलावा मैंने ग्रामीण क्षेत्र के लिए सोचा है और शहरी क्षेत्र के लिए भी जितनी भी हमारी केंद्र सरकार की योजना और राज्य सरकार की योजना है, मुझे कोई नई योजना लाने की जरूरत नहीं है। अगर प्रधानमंत्री आवास से मैंने प्रधानमंत्री आवास गरीबों को दिलवा दिया, मैंने आयुष्मान कार्ड से लोगों का इलाज करवा दिया, मैंने जो प्रधानमंत्री की ऋण योजना है उससे कुछ लोगों को लोन दिलवा दिया, तो मेरा प्रयास रहेगा कि मुख्यमंत्री की योजना है, प्रधानमंत्री की योजना है, वो वास्तव में हम हंड्रेड परसेंट तक लोगों तक नहीं पहुंचा पा रहे हैं। मजदूर कार्ड है, ई श्रम कार्ड है, हम नहीं दे पा रहे हैं। तो मेरा प्रयास ये रहेगा तापस जी कि मैं ग्रामीण क्षेत्र में हमने तय किया कि पिपलिया क्षेत्र में एक हम अपना कार्यालय बनाएंगे और वहाँ से जो भी ग्रामीण क्षेत्र की एप्लीकेशनें हमारे पास आएंगी, हमारे जो वर्कर्स होंगे वो जाके वहाँ बताएंगे कि क्या-क्या योजना है, आप इसमें अपने फार्म भरिए, आप अप्लाई करिए, हमारी ही टीम उन कागजों को तैयार कराएगी और उनको उन योजनाओं का लाभ दिलवाएगी। ऐसे ही हम लोग रमपुरा क्षेत्र हो गया, ट्राइंट कैंप क्षेत्र हो गया, इन सब क्षेत्रों को अलग-अलग तरीके से सेंट्रलाइज तरीके से ऑपरेट करेंगे। क्योंकि जो मेरा सपना है कि मैं वास्तव में अंत्योदय का भारतीय जनता पार्टी का नारा है कि जो अंतिम छोर का व्यक्ति है वो समाज की मुख्य धारा से कैसे जुड़ पाएगा, मोदी जी की योजना उन्हें कौन बताएगा। आज फ्री होल्ड का इतना बड़ा मुद्दा था, हमारी सरकार ने नजूल नीति ला के फ्री होल्ड का मुद्दा बना दिया है, लेकिन आज मेरे गरीब भाइयों को पता ही नहीं कि मकान फ्री होल्ड कैसे होगा, हम कैसे उनको फ्री में फ्री होल्ड कराएंगे। हम बस्तियों में कैंप लगाएंगे, बस्तियों के यहाँ बैठेंगे और उनके मकान फ्री होल्ड कराएंगे। तो मेरा जो फोकस रहेगा वो सड़क नाली खड़ंजे से हटकर मैं आम जनता के साथ जुड़ना चाहता हूँ, आम जनता के साथ रहना चाहता हूँ और उन्हीं के साथ मिलके जो हमारी केंद्र सरकार की योजना होंगी, जो राज्य सरकार की योजना होंगी, उन तक पहुंचाने का काम करूंगा। इसके अलावा केंद्र से मेरा प्रयास रहेगा कि मैं कुछ अच्छी चीज़ें यहाँ पर ला सकूं, जैसे एफएम रेडियो हमारे रुद्रपुर में नहीं है, तो मेरा एक प्रयास रहेगा कि एक एफएम स्टेशन यहाँ पर सरकार के माध्यम से हमें मिल जाए। और यहाँ से और भी ट्रेनें व्रेनें हैं, कई चीज़ें हैं जो मेरे दिमाग में चल रही हैं। एक डिजिटल लाइब्रेरी का मेरा सपना है, क्योंकि हमारे बहुत सारे युवा पढ़े लिखे हैं, कोई आईएएस की तैयारी कर रहा है, कोई मेडिकल की तैयारी कर रहा है, कोई हमारे आर्मी की तैयारी कर रहा है, लेकिन उनको जब पढ़ना होता है तो उनको अच्छी बुक्स नहीं मिल पाती हैं, अच्छी नॉलेज नहीं मिल पाती है। तो हम एक डिजिटल लाइब्रेरी देना चाहेंगे कि जिससे आदमी अपने जाए और अपनी लाइब्रेरी में जो उनको नोट्स चाहिए, जो बुक्स चाहिए, ऑनलाइन अपना पढ़ सकें और उसका लाभ उठा के इस क्षेत्र से प्रतिभाएँ निकल सकें। जैसे मनोज सरकार है, एक हमारे इस क्षेत्र के लिए मनोज सरकार एक ब्रांड एम्बेसडर है, तो हमारी कोशिश रहेगी कि हम मनोज सरकार जैसे लोगों को आगे लाके उनको मजबूत करें ताकि वो और ऐसे मनोज सरकार यहाँ पर पैदा कर सके जिससे हमारे यहाँ का नौजवान अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे इस रुद्रपुर विधानसभा का नाम कर सके। तो ऐसी बहुत सारी तापस जी योजना है। एक मीडिया सेंटर होना चाहिए शहर में, हमारे पत्रकार भाई कहीं इंटरव्यू करना है, कहीं बात करनी है किसी को तो कहाँ जाएंगे, तो एक अच्छा सा हाईटेक मीडिया सेंटर बने। ऐसी तमाम योजनाएं मेरे दिमाग में हैं। यहाँ के जो सीनियर सिटीजन हैं, जो हम कहते हैं रिटायर हो गए, साठ से ऊपर हो गए, नौकरी छोड़ दी है, घर बैठ गए, तो हम एक ऐसा क्लब बनाने की कोशिश करेंगे कि जहाँ सीनियर सिटीजन आएँ, खाएं, पिएं, एंजॉय करें, मस्ती करें और अपनी जो उनकी साठ साल की, सत्तर साल की जो अनुभव है वो हमारे जैसे युवाओं को दें, ताकि हम उसका अनुभवों का लाभ उठा के समाज में फिर आगे से बढ़ पाएंगे। क्योंकि जो अनुभव हमारे पिताजी का होगा, उनके जीवन का अनुभव, वो अनुभव हमें हमें लेने के लिए उनकी उम्र में जाना पड़ेगा। तो अगर वो अनुभव हमें आज ही मिल जाएगा तो कहीं ना कहीं हम अपने क्षेत्र में सक्सेस होंगे। हम यहाँ के बेरोजगार नौजवानों को सिडकुल से जोड़ने का काम करेंगे ताकि वो स्वरोजगार के माध्यम से लोन लें, कुछ ऐसे प्रोडक्ट बनाएं जो हम सिडकुल के माध्यम से उनके बेच सकें। या हमारी जो बहनें हैं समूह में जो गांव में काम करती हैं, हमारी बहुत सारी बंगाली महिला बहनें हैं जिनसे मेरी बात होती है, मैं गांव में जाता हूं, मिलता हूं, तो वो कहते हैं कि हम समूह से लोन ले रहे हैं, हम प्रोडक्ट बना रहे हैं, लेकिन हम प्रोडक्ट बेचें कहाँ, एक ये भी समस्या आ रही है। तो हमने एक कोशिश कर रहे हैं, हमारी टीम लगी है, क्योंकि हम पूरी टीम के साथ काम कर रहे हैं पिछले काफ़ी लंबे समय से। मैं विधायक बनूं या ना बनूं, ये जितनी मेरी प्राथमिकता है मैं अवश्य पूर्ण करूंगा, ये भी मेरा वादा है आवाज़ चैनल के माध्यम से। और उन बहनों के हम प्रोडक्ट को लेके कोशिश करेंगे कि जो हमारी ऑनलाइन साइट है, जैसे अमेजन है, फ्लिपकार्ट है, हम लोग कोशिश करेंगे इनके माध्यम से हम उनके प्रोडक्ट बेचें और उनका जो लाभ होगा वो उन तक पहुंचाने का काम करेंगे। ऐसा भी मेरा प्रयास है ताकि मैं शहर के नौजवान को, गांव की बहनों को, हमारे बुजुर्गों को, छात्रों को, हमारे व्यापारियों को, सबको लेके चलने का प्रयास करूंगा।
आपने विधायक की बात की और हमारी भी होप रहेगी कि आप विधायक बने और जो आपके आपकी नीतियां हैं ये जन जन तक पहुंचे।
धन्यवाद।
आपने मनोज सरकार का जिक्र किया, आ, कल हमारे स्टूडियो में मनोज सरकार जी थे और जिस तरीके से उन्होंने सरकार पे आरोप लगाया कि उत्तराखंड सरकार उनको वो सम्मान नहीं दे पाई, ब्रांड एम्बेसडर उनको बनाया जाना चाहिए था, लेकिन ब्रांड एम्बेसडर किसी और को बनाया गया। जो धनराशि की घोषणा हुई थी वो धनराशि आज तक उनके खाते तक पहुंची ही नहीं और कब पहुंचेंगे ये भी उनको जानकारी नहीं। जातिवाद पर भी उनको कई परेशानियों का सामना करना पड़ा।
किस तरीके से देखते हैं मनोज सरकार के इन सभी आरोपों को?
नहीं आ, मेरी ये जानकारी में नहीं है कि अगर मनोज भाई को जो घोषणाएँ हुई थी माननीय मुख्यमंत्री जी के द्वारा, सरकार द्वारा, आपने मुझे बताया बहुत अच्छा किया है, तो कहीं अगर ऐसी चीज़ों में कमी रह गई है तो मैं उसमें स्वयं प्रयास करूँगा। और वो क्योंकि जो घोषणा हुई है वो तो मिलनी है, वो कहीं ना कहीं सरकारी कागजों में समय लगता है और उनके लिए तो जो है वो उनको अवश्य मिलेगा। और मनोज जी के नाम पे तो हमने रुद्रपुर का स्टेडियम, इतने बड़े स्टेडियम का नाम उनके नाम से परिवर्तित कर दिया है। और भी जो चीज़ें होंगी हम लोग करेंगे। मैं तो कह रहा हूँ कि वो हमारे लिए आदर्श हैं और उन जैसे खिलाड़ियों के दम पे ही हम लोग यहाँ लोगों को आगे बढ़ाएंगे और कोशिश करेंगे कि उनकी एक बढ़िया एकेडमी बने यहाँ पर, ताकि और भी मेरे बच्चे भी सीखें। मेरी इच्छा है कि मेरे बच्चे भी नाम रोशन करें, मेरे शहर के बच्चे नाम रोशन करें। वो कैसे करेंगे? जब उन्हें एक अच्छा सिखाने वाला होगा, अच्छा खिलाने वाला होगा, तो ज़रूर उसका हम मनोज के साथ हैं। और मैं मनोज को पूरा आश्वासन देता हूँ कि ये आचार संहिता समाप्त होने के बाद जो भी उनके इशू हैं वो हम ज़रूर दूर कराएंगे।
अगर रुद्रपुर विधानसभा की बात की जाए, आज ऐसा लग रहा है कि सिटिंग विधायक राजकुमार ठुकराल जी का टिकट कट सकता है, क्या कारण? क्योंकि आप नज़दीक रहते हैं, चाहे वो शिव अरोड़ा जी हों चाहे ठुकराल जी हों, सभी के आप नज़दीक रहते हैं, क्या कारण मानते हैं कि ठुकराल जी का टिकट कटे?
देखिए, मैं तापस जी फिर वही कहूँगा कि ये भारतीय जनता पार्टी है, यहाँ कोई किसी के लिए कोई रजिस्टर्ड प्रॉपर्टी नहीं है कि विकास शर्मा विधायक बन गया तो परमानेंट विकास शर्मा ही रहेंगे। हो सकता है कल को कोई दूसरा कार्यकर्ता भी आएगा, कल को तीसरा भी आएगा। तो भारतीय जनता पार्टी समय समय पे परिवर्तन करती रहती है। पार्टी के अपने कुछ सर्वे रहते हैं, पार्टी के अपने कुछ मानक रहते हैं, वो लोकप्रियता के आधार पर, कार्यकर्ताओं की भावना के आधार पर, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी एक लोकतांत्रिक पार्टी है। अभी भारतीय जनता पार्टी के पूरे प्रदेश में जो चुनाव की इस बार प्रक्रिया रही तो उन्होंने सभी कार्यकर्ताओं से राय ली, राय भी बंद डिब्बे में गई, पर्ची में नाम पहला, दूसरा, तीसरा, आप किस कार्यकर्ता को विधायक चाहते हो, ऐसा एक नहीं सत्तर की सत्तर विधानसभाओं पर यह राय ली गई। और लोकतांत्रिक तरीके के आधार पर जिन मुझे लगता है कि कार्यकर्ताओं की जो भावना होगी उसी को टिकट मिलेगी। और कहीं ना कहीं इसमें कोई नेता बड़ा या छोटा या खराब काम सही काम नहीं है, वो कहीं ना कहीं लोकप्रियता और कार्यकर्ताओं की पसंद पे ज़्यादा डिपेंड करता है। और भारतीय जनता पार्टी समय समय पर अपने उपयोग, अपने प्रयोग करती रहती है। तो हो सकता है कि इस बार कुछ युवा करना जा रही हो यहाँ से, कुछ लगता होगा उन्हें कुछ और अलग करना चाहिए, या इस विधानसभा में जो चीज़ें होनी थी शायद उन्हें लगा होगा कि वो चीज़ें नहीं हो पाई हैं, तो इसलिए किसी और को लाना चाह रहे हैं।
विधायक शुक्ला जी का टिकट पूरी तरीके से घोषणा हो गई है कि वो चुनाव लड़ेंगे। कहीं ना कहीं रुद्रपुर का जो विकास है, क्योंकि जिला मुख्यालय की ये सीट है और यहाँ विकास चौमुखी होना चाहिए था, कहीं ना कहीं वो विकास आज किच्छा विधानसभा में हुआ है। क्या प्रतिक्रियाएं, क्योंकि रुद्रपुर विधानसभा मुख्यालय होने के बावजूद भी विकास से वंचित रहा है।
देखिए, किच्छा भी हमारा ही क्षेत्र है और खटीमा भी हमारा क्षेत्र है। विकास पूरे उत्तराखंड में होना चाहिए, मैं इसका पक्षधर हूँ। आज किच्छा में एम्स आ रहा है, दो दो एम्स हो जाएंगे हमारे पास, क्योंकि पहले हमें परेशानी होती है, यहाँ से ऋषिकेश जाना पड़ता है, अपॉइंटमेंट लेने पड़ते हैं, समय नहीं मिलता। जब हमारे अपने बगल में एम्स होगा तो उसका लाभ रुद्रपुर को भी मिलेगा, किच्छा को भी मिलेगा। आज जिला अस्पताल का काम शुरू हो गया है। आप जिला अस्पताल की बात कर रहे थे, ढाई सौ करोड़ रुपया सरकार ने उसमें दे दिया है और वो कौन लाया, कैसे लाया, माननीय मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी के हाथों ही आया है और इससे उत्तराखंड के लोगों को, पूरे कुमाऊं क्षेत्र के लोगों को इसका भी लाभ मिलेगा। और जहाँ तक टचिंग ग्राउंड की बात है तो हमारे नगर निगम में बहुत तेज़ी पे काम चल रहा है और बहुत सारा कूड़ा वहाँ से पहाड़ हट भी गया है और नया टचिंग ग्राउंड बन रहा है और वो जैसे ही उसका काम कंप्लीट हो जाएगा तो सारा कूड़ा उसमें जाने लग जाएगा। और ट्रांसपोर्ट नगर और हमारे मंडी का प्रस्ताव पास हो चुका है। कुछ ज़मीन हमें अलॉट हो भी गई है सरकार की तरफ से, कुछ ज़मीन और अलॉट होनी है, कुछ टेक्निकल कारण रहे जिसकी वजह से अभी हम उसका उद्घाटन नहीं कर पाए। हाईटेक बस अड्डा बनने जा रहा है, आप देख रहे हैं इतना बढ़िया बस अड्डा बन रहा है। आने वाले समय में और भी चीज़ें हम लोग लाएंगे, शहर को आदर्श विधानसभा बनाएंगे और उत्तराखंड के अंदर रुद्रपुर विधानसभा की एक अलग पहचान बनेगी, ऐसा मेरा वादा है।
विकास शर्मा जी की पर्सनली बात की जाए तो नीट एंड क्लीन राजनीति के लिए जाने जाते हैं, लेकिन पिछले दिनों कुछ आरोप लगे कि आ, कुछ भूमाफियाओं के साथ मिलकर आपने ज़मीन नगर निगम और के साथ मिलकर कब्जा करने की कोशिश की।
<laughs>
क्या कुछ कहेंगे, क्योंकि आरोप पहली बार लगा तो सवाल भी बनता था इस पर।
नहीं, बिल्कुल तापस जी, और मैं तो आज भी हर चीज़ के लिए तैयार हूँ। मैं तो चाहता हूँ कि आवाज़ 24 की टीम भी उस जगह पे जाए और देखे कि कौन सी जगह किसने कब्जा की है और किसको निगम बार बार वहाँ से हटा रहा है, ये भी इसकी भी जानकारी आप लोगों को करनी चाहिए। अब आपने पूछा तो मैं बताता हूँ कि हम लोग तो वहाँ पर एक रजिस्ट्री के प्लॉट है हमारे पास चालीस बाई साठ का, जो सोसाइटी के लोगों द्वारा और सोसाइटी के जिसने वो कॉलोनी बनाई उनके मालिक द्वारा हमारे एक समिति है बालाजी सेवा समिति, जो पिछले 20 सालों से बाबा का गुणगान करती है, उनको मंदिर निर्माण के लिए दी गई है। और वहाँ पे एक भोले बाबा का मंदिर था, उसका जीर्णोद्धार करने के लिए कि यहाँ कोई पूजा नहीं हो पाती है और इसकी कोई देखभाल नहीं कर पाता, तो आपकी कमेटी इसकी देखभाल करे और इसका जीर्णोद्धार करे। तो हमारी कमेटी ने स्वयं वहाँ पे पैसा लगा के अपनी जेब में से, हमने किसी से चंदा नहीं मांगा, हम लोगों ने वहाँ पर निर्माण कार्य शुरू किया। लेकिन हमारे मंदिर के साथ ही छः एकड़ जगह है जो नजूल की जगह है, जो नगर निगम के अंडर में है। अब वो जगह खाली पड़ी है आज भी। आपका चैनल वहां जाके देख सकता है कि उस छः एकड़ में विकास शर्मा ने कोई कब्जा तो नहीं किया है। और चालीस बाई साठ के अलावा अगर हमारा कहीं कोई कब्जा हो तो मैं हर तरीके के जांच के लिए तैयार हूँ। और उस छः एकड़ में कुछ शहर के गिद्ध लोगों की नज़र है, जिन्हें मैं कहूँगा कि जिनका अपना कोई अस्तित्व नहीं है, विकास शर्मा का एक अस्तित्व है। मैं 20 साल से अपना काम करके यहाँ तक पहुँचा हूँ और मेरी एक छवि सब लोग जानते हैं। मैं रिटर्न भरता हूँ, मेरा अपना व्यापार है और उसी के दम पे मैं आज तक अपनी राजनीति करता हुआ आया हूँ। और ऐसे लोग जो मेरे पे आरोप लगा रहे हैं, उनका कोई अस्तित्व नहीं है, कोई व्यापार नहीं है। और ऐसे छुट भैया जो पत्रकार हैं, उनका भी कोई आधार नहीं है। कुछ जेलों में गए हैं, कुछ के ऊपर रंगदारियाँ लगी हैं और कुछ ऐसे पत्रकार हैं जो दाएँ बाएँ भटक भटक के ढूंढते हैं कि कहीं कोई मुद्दा मिल जाए और उसको हम चलाएँगे तो शायद हमें कुछ मिल जाएगा। तो ऐसे झूठे आरोपों से कुछ नहीं होता। मुख्यमंत्री जी के पास भी लोगों ने लिखा, जिलाधिकारी महोदय ने जाँच कराई, एडीएम साहब ने जाँच कराई, सभी जांचों में हमारा जब कुछ लेना देना नहीं है तो वो छह एकड़ जगह पे लोग कब्जा करके एक बाबा के नाम पे कि यहाँ राधा कुंड था, फिर एक बाबा को लाके बैठा देते हैं। ये लोग पहले भी बधईपुरा में ज़मीन कब्जा कर चुके हैं शनि मंदिर के नाम पे, और न निगम की जगह है। जब निगम उसमें कब्जा नहीं करने देता, ये टेंट लगाते हैं, निगम वाले इनका टेंट उखाड़ देते हैं, ये झंडा लगाते हैं, उनका झंडा उखाड़ देते हैं, तो विकास शर्मा का तो कोई रोल ही नहीं है। अब जब निगम अपनी जगह पे कब्जा नहीं करने दे रहा, निगम अपनी जगह को बचा रहा है, तो ऐसे में मेयर रामपाल और विकास शर्मा कैसे उस जगह को खुर्द-बुर्द कर सकते हैं? उस जगह की बाउंड्री निगम ने खुद कर रखी है, नगर निगम का ड्राइवर वहां पे रखवाली के लिए रह रहा है, नगर निगम की मिट्टी रोज उसमें डल रही है। आप सुबह कैमरा लेके जाएं तो वहां आपको साफ दिख जाएगा कि उस छह एकड़ के अंदर कौन टेंट गाड़ रहा है, कौन से ऐसे लोग हैं जो वहाँ टेंट गाड़ के जो रोज कह रहे हैं राधा कुंड था। अरे मेरी तो पैदाइश ही फुलसुंगी में है, मैं वहीं पैदा हुआ हूँ। मैं चैलेंज के साथ कह रहा हूँ कि राधा कुंड वहाँ कोई कुंड साबित कर दे तो मैं राजनीति से संन्यास ले लूंगा। मैं इतनी बड़ी बात बोल रहा हूँ आपके मंच के माध्यम से। कोई कुंड नहीं था वहाँ, वहाँ खेती होती थी, शैलजा फॉर्म की जगह थी, नगर निगम ने स्वयं खेती की है उसके अंदर। तो जितनी बार भी जांचें हुई, निगम ने जब खुद लिख के दिया है कि हमारी प्रॉपर्टी और हमारे कब्जे में है, इसलिए कुछ वो हो नहीं पाया। मैं तो आज भी कह रहा हूँ कि आप किसी भी एजेंसी से उसकी जांच करा लें, विकास शर्मा पाक साफ है और पाक साफ रहेगा। हम लोग बाबा के भक्त हैं और बाबा की सेवा करते हैं बिना किसी स्वार्थ के। मेरी अपनी इनकम इतनी कर रखी है मेरे बाबा ने कि मुझे कोई कब्जे की आवश्यकता नहीं है। और 21 साल की राजनीति में जब मेरे पे कोई आरोप नहीं लगा तो आप समझ सकते हैं तापस जी, ये सब विरोधियों की चाल है। और कहीं ना कहीं मेरी बढ़ती लोकप्रियता, जो जिन विरोधियों को ये लग रहा था कि अब ये विधायक का दावेदार बन जाएगा तो इसके खिलाफ तो कुछ है नहीं, तो कैसे इसको रोका जाए, तो उन्होंने अपनी तरफ से प्रयास किए। लेकिन महादेव पे मुझे भरोसा है, तो आज भी मैं तो उसी जगह पे आज भी हम पूजा कर रहे हैं, सुबह शाम आरती कर रहे हैं और हमारे को किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है। और मैं तो कहूँगा कि आपकी टीम जाए वहाँ देखे कि आखिर कब्जेदार कौन, खाली बदनाम करने की साजिश है या कब्जा करने की साजिश है। वो चाहते हैं उस छह एकड़ में हमें कब्जा मिल जाए, हमारा राधा कुंड बन जाए, तो विकास शर्मा और मेयर पाक साफ हो गए। अगर मेयर वहाँ कब्जा नहीं करने दे रहा है, क्योंकि मेयर साहब और हमारी दोस्ती है, तो इसको भुनाने का काम किया जा रहा है। और आप मेयर साहब के बारे में भी जानते हैं, जो करोड़ों रुपए के काम में कमीशन नहीं ले रहा बंदा, वो क्या कब्जा करेगा छह एकड़ में? हमारे पास कोई ऐसी कमी नहीं है, उनकी भी अपने बिजनेस है, उनकी फैक्ट्री चल रही है, मेरी अपनी फैक्ट्री चल रही है, मेरी अपनी दुकान है, मेरा पुश्तैनी काम है।
तो हम लोग कुछ घटिया मानसिकता के लोग नहीं हैं। जो उस बाबा को प्रोजेक्ट कर रहे हैं, उन अगर लोगों की हिस्ट्री निकाली जाए तो शायद किसी के पास कोई छोटी सी दुकान क्या, कोई छोटी सी तनख्वाह वाला भी काम नहीं है। सब ढूंढते हैं कि कहाँ से मौका मिलेगा और हम इसको करेंगे। बाकी ये मेरे लिए कोई दिक्कत नहीं आपने पूछा और मैं हर तरीके से आज भी कह रहा हूँ।
एक और आरोप है कि मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी जिस तरीके से मेयर आपके बहुत करीबी हैं और पुष्कर सिंह धामी काफ़ी करीबी हैं और कहीं ना कहीं पुष्कर सिंह धामी को भुनाने का काम भी विकास शर्मा करते हैं। ये आरोप विपक्षियों का रहता है।
देखिए, अब तापस जी, आप भी मेरे बहुत करीबी हैं, आपके साथ एक लंबा समय हो गया है। माननीय मुख्यमंत्री जी के साथ मेरा रिश्ता भाई वाला रिश्ता है, वो मेरे बड़े भाई हैं, मैं उनका छोटा भाई हूँ, क्योंकि 20 साल से मैं उनके साथ काम कर रहा हूँ। तो जब आपने भी किसी के साथ काम करता है तो एक लगाव हो जाता है, एक प्यार हो जाता है। तो उसी और दूसरी बात, वो भारतीय जनता पार्टी के मुख्यमंत्री और मैं भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता हूँ। मेरे को युवा मोर्चा से लेके यहाँ तक की राजनीति कराने में भी मुझे कहने में कोई वो नहीं है कि माननीय पुष्कर सिंह धामी मेरे राजनीतिक गुरु कह सकते हो, माननीय भगत सिंह कोश्यारी मेरे राजनीतिक गुरु हैं, तो उनके साथ ही मैंने काम किया। मुझे इसमें कहने में कोई हिचक नहीं। महामंत्री संगठन अजय जी ने मुझे यहाँ तक बढ़ाया, मुझे स्वयंसेवक बनाया, मुझे कहने में कोई हिचक नहीं है। क्योंकि जब आप राजनीति में भी होते हैं, कोई ना कोई आप पत्रकारिता में भी आए हैं तो किसी ने आपको शिक्षा दी होगी तभी आप पत्रकार में यहाँ तक पहुंचे हैं। तो ऐसी राजनीति में हमें सिखाया, मैं खुल के कहता हूँ। तो धामी जी ने, अजय जी ने, माननीय कोश्यारी जी ने मुझे यहाँ तक पहुँचाया है और इसी दम पे आज लोगों को लग भी रहा है कि मैं यहाँ का विधायक भी बनूंगा। और आज भी मैं कह रहा हूँ, छः महीने में मैंने व्यक्तिगत कोई अपना काम किया हो तो मैं उसके लिए जनता के सामने बोलने के लिए तैयार हूँ। मैं आज भी अपनी बैटरी बेच रहा हूँ, अभी आपका फ़ोन आया इंटरव्यू के लिए तब भी मैं दुकान से उठ के आया हूँ। तो विकास शर्मा के जो काम है वो नीट एंड क्लीन है। मैं रिटर्न भरता हूँ, आज से नहीं भरता हूँ। मैं लगभग नाइन्टी फाइव, नाइन्टी सिक्स से इनकम टैक्स रिटर्न भरता हूँ और आज भी भर रहा हूँ। मेरे पर एक एक चीज़ का डाटा है और मेरी गाड़ी की भी किस्त जा रही है, मेरे घर की भी किस्त जा रही है।
लेकिन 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 ये आरोप, ये जो आरोप आप पे लगे हैं, दोनों ही आरोप जब लगे हैं वो पुष्कर सिंह धामी के कार्यकाल में लगे हैं।
नहीं नहीं, ये तो और मंदिर का आरोप तो पुष्कर सिंह धामी जी के सीएम बनने से पहले से लगा आ रहा है। और ये मेरे लिए अच्छा हुआ कि पुष्कर सिंह धामी जी को सब पता था, लोगों ने वहां भी शिकायत की कि माननीय मुख्यमंत्री जी को मैंने सब बता रखा था कि जब मैं भाई मानता हूं तो देखो उसमें मैं कहना नहीं चाहता हूं, महादेव ने उन लोगों को सजा दे दी है जो मेरी छवि खराब करना चाह रहे थे। महादेव ने उन लोगों को रोक दिया है जो मुझे रोक के आगे बढ़ना चाह रहे थे। आज मैं कह सकता हूँ क्योंकि मैं महादेव का भक्त हूँ और मैंने किसी के साथ गलत नहीं किया है, मेरे साथ गलत नहीं होगा। लेकिन जिसने भी मेरी तरफ उंगली करने की कोशिश की थी, मुझे बदनाम करने की कोशिश की थी, आज शायद वो इस लिस्ट से गायब हो चुके हैं।
कल एक कल शाम तक, हालांकि आज लिस्ट क्लियर हो चुकी है, लेकिन कल शाम तक एक बहुत बड़ी चर्चा थी कि पुष्कर सिंह धामी जो मुख्यमंत्री हैं प्रदेश के, वो रुद्रपुर विधानसभा से लड़ सकते हैं।
देखिए, माननीय मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी जी तो सत्तर की सत्तर विधानसभाओं पे ही चुनाव लड़ रहे हैं, क्योंकि हमारा जो चेहरा है माननीय नरेंद्र मोदी जी के बाद अगर अगला कोई चेहरा है तो माननीय पुष्कर सिंह धामी है और हमने सत्तर की सत्तर सीटों पर चुनाव लड़ना उन्हीं के चेहरे पे है और रुद्रपुर में भी हम उन्हीं के चेहरे पे चुनाव लड़ेंगे, ये तो तय है। लेकिन वो स्वयं खटीमा सीट से ही चुनाव लड़ेंगे क्योंकि खटीमा ही उनकी कर्म क्षेत्र रहा है और खटीमा में जो योजनाएँ, जो लाभ माननीय मुख्यमंत्री जी ये कहते थे कि उत्तराखंड विधानसभा का सत्तरवां नंबर है खटीमा, लेकिन मैं खटीमा को नंबर वन बनाऊँगा। आज उन्होंने खटीमा को नंबर वन बना दिया है और इतनी योजनाएँ दे दी हैं कि खटीमा में आने वाले दस सालों में भी वो काम खत्म नहीं हो पाएँगे, ऐसी ऐसी योजनाएँ उन्होंने वहाँ ला दी हैं। तो आने वाले समय में तो अभी और समय बाकी है, देखते रहो क्या क्या करेंगे। खटीमा ही नहीं, उत्तराखंड की सत्तर की सत्तर विधानसभाओं को हम लोग चमकाएँगे और पूरे भारत के अंदर उत्तराखंड को नंबर वन प्रदेश बनाएँगे, ऐसा मुझे पूर्ण विश्वास है।
हम्म, कहीं ना कहीं कांग्रेस भाजपा पे यही आरोप लगाती है कि आपने मोदी जी का नाम लिया, आपने पुष्कर सिंह धामी जी का नाम लिया। कहीं ना कहीं कांग्रेस इस, इसी मुद्दे को भुनाने का कोशिश करती है कि मोदी के नाम पे और अपने मुख्यमंत्री के नाम पर चुनाव लड़ा लड़ा जाता है। चुनाव के जो अहम मुद्दे होते हैं, जन मुद्दे होते हैं, भाजपा उन उनसे कहीं ना कहीं दूर भागती है।
तो हम कांग्रेस और राहुल गांधी के नाम पे चुनाव क्यों नहीं लड़ना चाहती है? जब उनका राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी है तो क्यों नहीं लड़ते हैं? हम तो अपने नेताओं के दम पे लड़ते हैं, हम तो योगी जी हमारे मुख्यमंत्री, हम तो योगी जी के नाम पे लड़ रहे हैं। हमारे हरियाणा में खट्टर जी मुख्यमंत्री थे, हमने खट्टर के नाम पे चुनाव लड़ा। तो हम तो अपने नेताओं के नाम पे चुनाव लड़ते हैं, हम तो किसी बाहर के, अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हमारे नेता है, क्या हम अपने नेता की फोटो नहीं लगाएँगे? आप बताइए। तो ये तो कोई सवाल नहीं, आप सोनिया गांधी की फोटो लगाओ, आप राहुल गांधी की फोटो लगाओ, क्योंकि आपको पता है कि राहुल गांधी के नाम पे आप जीत नहीं पा रहे हो। अरे नरेंद्र मोदी के नाम पे अगर हमें जनता वोट दे रही है तो नरेंद्र मोदी ने काम किया है, नरेंद्र मोदी ने इस देश को नहीं बेचा है। नरेंद्र मोदी ने इस देश के अंतिम छोर के व्यक्तियों को अगर योजनाएँ दी, अगर किसी ने फ्री में मकान दिया तो नरेंद्र मोदी ने दिया, किसी ने फ्री में गैस दिया तो नरेंद्र मोदी ने दिया, किसी ने फ्री में राशन दिया, आज कोरोना काल में पिछली बार भी राशन दिया, अभी भी गरीबों को हम फ्री में राशन दे रहे हैं, नरेंद्र मोदी ने दिया। आपदा आई, हमने यहाँ चेक बांटे। तो कहीं भी हमारी सरकार तो गरीबों के साथ खड़ी है। आयुष्मान कार्ड हमने दिया, पाँच पाँच लाख रुपए का इलाज हमने मुफ्त में किया, हमने तो सारी योजनाएँ गरीबों को देख के बनाई हैं। आज इतने बड़े बड़े हाईवे हैं, आप दिल्ली जाते हैं चार घंटे में दिल्ली, आप देहरादून जाते हैं चार घंटे में देहरादून, ये किसने दिए? आखिर नरेंद्र मोदी जी ने दिए। आज हमारे केदारनाथ जी का भव्य स्वरूप बन रहा है, आज दुनिया केदारनाथ जी को देखने आ रही है, किसने बनाया? नरेंद्र मोदी जी ने बनाया। आज जो लोग कहते थे कि भगवान राम है नहीं, भगवान राम काल्पनिक है, भगवान राम का अस्तित्व नहीं है, आज भव्य दिव्य अयोध्या नगरी के अंदर भगवान श्री राम का मंदिर बन रहा है, जिसको देखने के लिए लोग दुनिया से आएँगे, विदेशों से आएँगे। जो लोग ताजमहल को देखने आते थे वो आज राम मंदिर को देखने आ रहे हैं। ये देने वाले कौन है? माननीय नरेंद्र मोदी जी। आप कश्मीर के अंदर रह के जो ब्राह्मणों का हाल हुआ, जो ब्राह्मणों को वहाँ से छोड़ के भागना पड़ा और एक ही कम्युनिटी को खुश करने के लिए इस देश को बांटने का काम किया। आप भारत माता की जय नहीं कर सकते थे कश्मीर में, आप तिरंगा नहीं लहरा सकते कश्मीर में, क्या भारत का अंग नहीं था कश्मीर? ऐसे इन लोगों की कांग्रेस की ढुलमुल नीतियों के कारण वहाँ पर आज भारतीय जनता पार्टी ने पुनः तिरंगा लहराने का काम किया और भारतीय जनता पार्टी हमेशा विकास की बात करती है, सबको साथ लेके चलने की बात करती है। इन्होंने मुस्लिम तुष्टिकरण की जो राजनीति है, ये खाली कांग्रेस करती है। आज मुस्लिम भाई भी समझ चुके हैं कि आज तक हमें वोटों के लिए चला गया। आज भी मुस्लिमों की आर्थिक स्थिति देख लो, सत्तर साल तक इस देश पर मुसलमानों, कांग्रेस ने राज किया, लेकिन मुस्लिमों की स्थिति आज भी वही है। कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी ने जो योजनाएँ बनाई है, वो हिंदू मुस्लिम देख के नहीं बनाई है। हमारे हिंदू भाइयों को भी उसका लाभ मिल रहा है, हमारे मुस्लिम भाइयों को भी लाभ मिल रहा है, सबको लाभ मिल रहा है, सबका साथ, सबका विकास। तो हमारे नेता हैं नरेंद्र मोदी जी और रहेंगे, और हम अपने नेता का नाम क्यों नहीं लेंगे भाई? आप भी अपने नेता का नाम लीजिए, क्योंकि उन्हें पता है कि हमारा नेता तो मैं कहना नहीं चाहता हूँ, दुनिया जानती है।
मुस्लिम समुदाय की बात की, लेकिन मुस्लिमी को जहाँ तक आप हिंदू को कहते हैं कि हिंदू हमारे भाई हैं, मुस्लिमों को भाई कहने से क्यों भाजपा डरती है?
नहीं नहीं, हम नहीं कहते, हम कहते हैं मुस्लिम हमारे भाई हैं, हमारे हिंदुत्व की अपनी एक आइडियोलॉजी है, हम लोग सबको पूजा करने का अधिकार देते हैं। हमने किसी के लिए नहीं कहा कि तू नमाज मत पढ़ो, सब अपनी पूजा करें, हमारी पूजा पद्धति हमारी, हम जय श्री राम कहेंगे, हमारे आराध्य हैं जय श्री राम। आप अपने आराध्य को पूजिए, हम कभी मना नहीं करते हैं। किसी मस्जिद या मदरसे पे हमने कोई रोक नहीं लगाई है, लेकिन जो राष्ट्र विरोधी ताकतें उन्हीं को हमसे डर लगता है। जो भारत माता की जय नहीं करेगा वो हमारे देश का विरोधी है। अरे मुसलमान है, सच्चा मुसलमान है तो भारत माता की जय कहने में उसे कोई आपत्ति नहीं होनी चाहिए। तो जो भारत माता की जय कर रहे हैं वो हमारे प्रिय हैं। आज क्योंकि धीरे धीरे मुस्लिम भी समझ रहा है, तीन तलाक लेके आए मोदी जी। अरे महिलाओं की क्या स्थिति कर रखी थी इन मुसलमानों ने, उसको सुधारने का, हमारी बहनों की स्थिति सुधारने का काम अगर किया तो मोदी जी ने किया है। आज मुस्लिम भाइयों से चर्चा होती है तो खुद कहते हैं नहीं बहुत अच्छा कानून है। अरे भाई अपनी बहनों को भी नजर में रख के इस कानून के बारे में सोचो, तो आपकी बहन के साथ भी तो तलाक की वाली घटना हो सकती थी, लेकिन वो मुस्लिम भाइयों को अब लगता है कि नहीं, ये वास्तव में मोदी जी ने अच्छा किया है और उसका लाभ मिलेगा। हमारा ही भारतीय जनता पार्टी में मैं ये भी कहना चाहूँगा, देश के अंदर सर्वोच्च पद राष्ट्रपति का अगर किसी मुस्लिम को देने का काम किया तो भारतीय जनता पार्टी ने किया। सत्तर साल तक कांग्रेस ने राज किया इस देश में, क्यों नहीं उन्होंने राष्ट्रपति एक बार भी किसी मुस्लिम भाई को बनाया? दूसरी बार हमें मौका मिला, हमने एक दलित को राष्ट्रपति बनाया। तो भारतीय जनता पार्टी सबको लेके चलने वाली पार्टी है। हिंदुत्व तो हमारी आइडियोलॉजी है, हिंदुत्व कोई हिंदुओं के लिए नहीं है, हिंदुत्व तो एक सर्वव्यापी सर्वग्राही हमारी आइडियोलॉजी है। हम सारे धर्मों का सम्मान करते हैं। टीका लगाना हमारी परंपरा है, पूजा करना हमारी परंपरा है, हम अपनी परंपरा निभा रहे हैं, आप अपनी परंपरा निभाइए। लेकिन कोई ये कहे कि आप भारत माता की जय नहीं बोलोगे, कोई यह कहे कि आप जय श्री राम का नारा नहीं लगाओगे, तो भारतीय जनता पार्टी ये नहीं होने देगी। ये हिंदुओं का देश है, भारत पुनः विश्वगुरु बनने जा रहा है। आज हमारी संस्कृति को अमेरिका, जापान, और भी विदेशों के लोग अपना रहे हैं। आप देखते हैं वहाँ हमारी महिलाओं की जो संस्कृति है, जो साड़ी पहनने की आज विदेशी महिलाएँ पहनती हैं, आज हमारी बहनें विदेश से यहाँ पर आके अपने बच्चों को जन्म दे रही हैं ताकि भारत की संस्कृति उन बच्चों में आ सके। तो ये भारतीय संस्कृति हमारे ऋषि मुनियों ने जो चीज़ें हमें परंपराएँ सालों साल पहले दे दी थी, उन परंपराओं को हम आगे बढ़ाने का काम कर रहे हैं। क्योंकि जिन चीज़ों को छुपाने का काम किया गया, हमें बाबर का इतिहास पढ़ाया गया, हमें शिवाजी का इतिहास नहीं पढ़ाया गया। हमने एनसीईआरटी की किताबों के माध्यम से अपने सारे जो हमारे वीर सेनानी हैं उनको, हमारे सुभाष चंद्र बोस जी जैसे सेनानियों को हमने पढ़ाने का काम किया, अपने आने वाली पीढ़ी को बताने का काम कर रहे हैं। तो हमारी संस्कृति, इसका संरक्षण करना भी हमारा काम है। ये सरकारों का काम जो था, जिन सरकारों को करना चाहिए, शायद उन्होंने नहीं किया, तभी भी आज हिंदुत्व और भारतीय संस्कृति कहीं ना कहीं पीछे हुई। और आज पुनः हिंदुत्व और भारतीय संस्कृति का डंका जो बच रहा है, इससे भारत पुनः विश्वगुरु बनेगा।
अगर कई धार्मिक बातें भी हुई हैं, लेकिन अगर जन मुद्दों की बात की जाए, किसान मुद्दा और महंगाई कितना बड़ा इफेक्ट करेगी इस बार विधानसभा चुनाव उत्तराखंड में?
देखिए, किसान हमारे भाई हैं।
क्योंकि कई किसान ने अपने जान की आहुति दी है इस आंदोलन में, आपको जिस तरीके से पता है।
देखिए, मैं पहले तो उन किसान भाइयों के लिए अपना शोक संवेदना प्रकट करता हूं जो इस आंदोलन में मारे गए। और दूसरा, कहीं ना कहीं हम लोग या हमारी सरकार शायद किसानों को नहीं समझा पाई कि हम क्या चाहते हैं और हम आपके लिए क्या करने जा रहे हैं। क्योंकि भारतीय जनता पार्टी पे आप देखेंगे तो माननीय नरेंद्र मोदी जी की सोच में कोई खोट नहीं था और अभी तक कोई भी ऐसी योजना नहीं बनी कि जिससे कोई व्यक्तिगत किसी को हम लाभ दे रहे हों। तो हमारी सोच अच्छी थी, हमारी नीयत अच्छी थी, लेकिन कुछ राष्ट्र विरोधी ताकतों ने हमारे किसान भाइयों को बरगलाकर, उनको अपने साथ लगाकर राष्ट्र विरोधी कृत्य करने का जो प्रयास कर रहे थे, तो कहीं ना कहीं उससे हिंदू और सिख भाइयों में भी एक दरार बनती जा रही थी। कहीं ना कहीं हम लोगों को बांटने का प्रयास किया जा रहा था किसान आंदोलन के नाम पर। तो मैं तो कहूँगा एक अच्छा डिसीजन माननीय देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने लिया है कि वो हमने बिल वापस किया, ताकि हमारे किसान भाइयों को कहीं ये ना लगे कि हम उनके विरोध में हैं। लेकिन मैं ये भी पूछना चाहता हूँ कि क्या उस बिल, जिस बिल पे ऑलरेडी सुप्रीम कोर्ट ने रोक लगा दी थी कि ये बिल लागू नहीं होगा, तो ये किस चीज़ का धरना चला इतने दिन? और वो ऐसा बिल जिसकी खामियों को लेके किसानों के प्रतिनिधियों से हमारी सरकार ने लगातार बात की और किसानों ने जो जो मांगे रखी, उन सारी मांगों पे हमारी सरकार ने अपनी सहमति दी। एमएसपी का मुद्दा आया, एमएसपी तो पहले से ही सत्तर सालों से ही सभी फसलों पे नहीं दी जा रही है, जिन फसलों पे दी जा रही है उन पे हम भी दे रहे हैं। तो जब उस मुद्दे को जान के भटकाने का काम कुछ राष्ट्र विरोधी ताकतों द्वारा किया गया, वो आपके सामने जनता जानती है।
लेकिन हमारे राज्य में किसानों की इनकम दुगनी करने का हमने प्रयास किया है। यूरिया के लिए लाइनें लगती थी, हमने उसकी ब्लैक मेलिंग खत्म की। हमने अभी भी किसानों के खाते में अगर एक एकड़ ज़मीन में चार भाई भी हैं तो चारों भाइयों को हमने छः छः हज़ार रुपये साल के देने का काम किया है। खाद, बीज, दवाई का हम पैसा दे रहे हैं ताकि उनको लोन ना लेना पड़े। और आगे भी हम किसानों के लिए खड़े हैं और आगे माननीय प्रधानमंत्री ने जिस प्रकार से घोषणा की है कि एक कमेटी बनाई जाएगी और किसानों में से ही लोगों को लिया जाएगा और किसान स्वयं तय करेंगे कि हमें किस प्रकार का कानून चाहिए और उस पर हम लोग आगे काम करेंगे।
महँगाई।
देखिए, महँगाई अगर आप बात करते हैं इनकम की तो आप देखते हैं कहीं ना कहीं इनकम भी बढ़ती है, जब महँगाई बढ़ती है तो कमाई भी बढ़ती है। और अभी ये तो इतिहास रहा है, लेकिन अगर आप रेशियो देखेंगे, महँगाई की परसेंटेज देखेंगे तो इन पिछले आठ सालों में वो परसेंटेज बहुत कम है, जो पिछले लगातार कई सालों में महँगाई की परसेंटेज रही। हम तो यही चाहेंगे कि महँगाई बढ़े, उससे कोई वो नहीं है, लेकिन लोगों की कमाई भी बढ़नी चाहिए, लोगों के इनकम के साधन भी बढ़ने चाहिए और कहीं ना कहीं जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप हुए हैं, आज जो सड़कें बन रही हैं, आज जो योजनाएँ आ रही हैं, उससे कहीं ना कहीं लोगों की कमाई बढ़ी है। अगर रुद्रपुर में सिडकुल आया है तो यहाँ के कई लोगों को लाभ मिला है। बड़ी बड़ी सड़कें बन रही हैं, लोगों की कनेक्टिविटी बढ़ेगी तो इससे भी लाभ मिलेगा। तो कहीं ना कहीं महँगाई के साथ साथ लोगों की आय के स्रोत भी बढ़ेंगे और उसका लाभ लोगों को मिलेगा।
महँगाई के स्रोत बढ़ेंगे और आपने काम की भी बात की कि काम के स्रोत भी बढ़े, लेकिन कोरोना काल में इन इन सालों में कई युवा बेरोजगार हुए जो आप कंपनी बड़े बड़े कंपनियों में काम करते थे, औद्योगिक क्षेत्र में काम करते थे, वो आज बेरोजगार बैठा है। ये मुद्दा कहीं ना कहीं भाजपा के लिए हानिकारक हो सकता है, क्योंकि रोजगार भी नहीं है और महँगाई लगातार बढ़ती जा रही है। इस पर भाजपा को काम करना चाहिए था, जो नहीं हुआ है। क्या प्रतिक्रियाएँ नहीं?
देखिए, मैं फिर वही कहूँगा तापस जी कि कहीं ना कहीं जब कोरोना काल आया तो उस बीच में हमारे उद्योगों पे इफेक्ट पड़ा, तो बहुत सारे उद्योगों में काम बंद भी हुआ। लेकिन अगर आप देख रहे हैं, जब दूसरी लहर आई या तीसरी लहर आई, हमने कोई भी उद्योग बंद नहीं किया। अभी हम लड़ाई भी लड़ रहे हैं साथ साथ, हमने वैक्सीनेशन भी दिया सबको फ्री में और हमारे उद्योग भी चल रहे हैं। तो बहुत सारे लोगों का रोजगार बचा और लोग अपना काम करके उनके माध्यम से वो रोजगार चल रहे हैं। अदरवाइज क्या हो रहा था कि लोग बेहाल हो गए थे, लोगों के काम बंद हो गए थे। हमने इस बार व्यापार बंद नहीं किया, हमने फैक्ट्रियाँ बंद नहीं की हैं, तो जिसकी वजह से सबको रोजगार मिल रहा है। फिर भी अगर कुछ लोग युवा हमारे बेरोजगार हुए हैं, उन्हीं युवा भाइयों के लिए हम लोगों ने सब रोजगार जैसी योजना लाए हैं, प्रधानमंत्री रोजगार वाली योजना लाए हैं, ताकि आदमी एक लाख से लेके एक करोड़ तक का लोन लेके अपना काम कर सकता है। और धीरे धीरे प्रयास करेंगे कि सबको रोजगार मिले। चौबीस हजार सरकारी नौकरी अभी हमने निकाली है, और भी प्रयास करेंगे। होम स्टे की योजना हमने दी है, समूह के माध्यम से हम लोन दे रहे हैं, गाय भैंस के लिए हम लोग लोन दे रहे हैं, छूट दे रहे हैं। तो प्रयास करेंगे सबको रोजगार मिले, ऐसा मिलजुल के करेंगे।
अंतिम सवाल के साथ चर्चा को आज यही समाप्त करना चाहेंगे। इक्कीस साल और इन इक्कीस सालों में जिस तरीके से भाजपा एक बार और एक बार कांग्रेस सत्ता पर काबिज रही है और कहीं ना कहीं अब देखा जाए तो कांग्रेस का वक्त है और इस वक्त भाजपा साठ पार का नारा दे रही है, कितना सार्थक साबित कर पाएंगे भाजपा कार्यकर्ता और भाजपा के लोग?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी का जो शीर्ष नेतृत्व है, हमारी केंद्र सरकार है, हमारी राज्य सरकार है, लगातार समाज को लेके, सब वर्गों को लेके हम लोग काम कर रहे हैं। और जिस प्रकार से युवा नेतृत्व हमें माननीय पुष्कर सिंह धामी मिले हैं, क्योंकि माननीय पुष्कर सिंह धामी जी ने यहाँ लंबे समय से उत्तराखंड में काम किया है, पूरे कोने कोने में युवाओं को जोड़ने का काम किया, भारतीय जनता पार्टी को खड़ा करने का काम किया। और मुझे लगता है कि जो ये नारा है, ये हम इस नारे को अवश्य पार करेंगे और पुनः भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनेगी युवाओं जोश के साथ, युवा सोच के साथ, पुष्कर सिंह धामी जी के नेतृत्व में पुनः भगवा लहराएगा। और मुझे पूर्ण विश्वास है पुनः मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी बनेंगे। और जिन आ, कमियां रह गई होंगी हमारी, उन कमियों को भी हम आने वाले पांच साल में अवश्य पूरा करेंगे। हम ऐसा वादा करते हैं। ऐसा युवा मुख्यमंत्री किसी को नहीं मिल पाएगा जैसे युवा मुख्यमंत्री हमें मिले हैं। तो हर आदमी चाह रहा है कि इन्हीं को दोबारा लाया जाए और पुनः भाजपा की सरकार बनाई जाए।
बहुत शॉर्टली, रुद्रपुर विधानसभा किसके झोली में और उत्तराखंड में भाजपा की कितनी सीटें?
देखिए, जहां तक है हमारा नारा है युवा सरकार साठ के पार, तो मैं पूरी तरह आश्वस्त हूं कि इस बार हमारी सीटें सत्तावन नहीं साठ से अधिक आएंगी। और जहां तक रुद्रपुर की सीट है, इसके लिए मैं कुछ कहूं ये मेरी कोई क्षमता नहीं है। भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता हूं और भारतीय जनता पार्टी हमारी सेंट्रल कोर कमेटी इस पर निर्णय लेगी। हमारा प्रत्याशी कमल का फूल है, हमारा चुनाव निशान कमल का फूल है। भारतीय जनता पार्टी मुझको मौका देगी तो मैं मैदान में उतरूंगा। भारतीय जनता पार्टी जिसको भी मौका देगी हम उसके पीछे खड़े होंगे, क्योंकि कमल का निशान हमारी पहचान है और पार्टी जिसके हाथ में भी वो निशान देगी, बाकी सारे कार्यकर्ता अपने आप उसके पीछे खड़े हो जाते हैं। और फिर भारत माता की जय करते हुए हमें आगे बढ़ना है और पुनः रुद्रपुर को एक अलग पहचान दिलवानी है, भारत को विश्व गुरु बनाना है। हम सबका ध्येय यही है और इसके अलावा हमारी कोई सोच नहीं है। जिसको भी टिकट मिलेगी उसे यहाँ से विधायक बनाया जाए।
हाँ, जिसको भी टिकट मिलेगा वो रुद्रपुर से विधायक होगा। साठ से अधिक सीटें प्रदेश में रहेंगी, ये विकास जी का कहना है। विकास जी, बहुत बहुत धन्यवाद, बेबाकी से आपने हमारे सवालों का जवाब दिया और आज के इस चर्चा से जुड़ने के लिए भी बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद तापस जी, और मेरी शुभकामनाएं आवाज को, और ये आवाज उत्तराखंड की आवाज बने ऐसी मेरी कामना है। और आगे भी हम लोग आपके चैनल के माध्यम से कोशिश करेंगे जो भी मुद्दे आप लोग उठाते हैं उन मुद्दों में, क्योंकि काम कराना, क्योंकि हमारी सरकार है तो हमारी जिम्मेवारी बनती है, तो हम लोग कोशिश करके उन मुद्दों को भी हल करने का प्रयास करेंगे।
हाँ, उन मुद्दों को भी हल करने का प्रयास करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद के साथ में आप सभी दर्शकों का भी बहुत बहुत धन्यवाद कि आप लोग इसी तरीके से हम हमेशा हमारे साथ जुड़ते हैं और आगे भी ताजा खबरों के लिए हमें लाइक करें, सब्सक्राइब करें और हमारे साथ जुड़ें। बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।
उत्तराखंड की हर छोटी बड़ी खबर के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।